Welcome students. तो फंडामेंटल डेफिनेशंस, स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन और डीयू निकालना सीखने के बाद आज हम पढ़ने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, और इसके बाद हम देखेंगे कुछ बेसिक आपके आईयूपीएसी नेम्स का फंडामेंटल। ठीक है, चलिए, तो क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कुछ इस तरीके से है। दो टाइप से है मेजर इसका क्लासिफिकेशन, ओपन चेन और क्लोज्ड चेन। ठीक है, ओपन चेन को और क्या बोलते हैं, एसाइक्लिक कंपाउंड्स, क्योंकि ये साइक्लिक नहीं होता इस कारण। ठीक है, और एक और नाम है एलिफेटिक कंपाउंड। ये सारे सिमिलर एक ही जैसे नाम है, ओपन चेन, एसाइक्लिक या फिर एलिफेटिक कंपाउंड। ठीक है, सिमिलरली क्लोज चेन को और क्या बोल सकते हैं हम, रिंग बोल सकते हैं, साइक्लिक कंपाउंड्स बोल सकते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले बात करें ओपन चेन कंपाउंड्स की या एलिफेटिक कंपाउंड्स कहें उन्हें, तो उसमें होता है सेचुरेटेड कंपाउंड्स और अनसेचुरेटेड कंपाउंड। देखिए, सेचुरेटेड मतलब कोई भूख नहीं है, कोई भूख नहीं है मतलब क्या है, कार्बन के चारों बॉन्ड बने हुए हैं इस तरीके से, सिंगल सिंगल बॉन्ड बने हुए हैं। ठीक है, और अनसेचुरेटेड मतलब अभी भूख है, ये भूखा है मतलब इसमें मल्टीपल बॉन्ड्स मिलेंगे आपको, डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड मिलेगा। ठीक है, ये अनसेचुरेशन में आएगा, मतलब अभी ये और हाइड्रोजन ले सकता है। अनसेचुरेटेड आपके जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जनरली क्या लेते हैं, हाइड्रोजन लेते हैं। ठीक है, जैसे आपको भूख लगती है तो आप खाना खाते हो, रोटी खाते हो, ठीक है, उसी तरीके से ये हाइड्रोजन यूज़ करते हैं। ओके, तो सेचुरेटेड में आपके एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होगा देखा जाए तो, क्योंकि सारे सिंगल बॉन्ड रहेंगे, है ना, और इधर आपके एस पी टू या एस पी हाइब्रिडाइजेशन जनरली आएगा। क्लियर, हम बिल्कुल इनकी कोई line to line definition wise नहीं देख रहे हैं, क्योंकि बस इनका बेसिक नॉलेज हमें होना चाहिए जेई के लिए या नीट के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्लोज चेन और साइक्लिक कंपाउंड्स की बात करें तो इनको दो टाइप के बताए हैं, होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स और हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स। होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स आपके जो होते हैं ये वो वाले कंपाउंड्स होते हैं जिसमें रिंग में आपके सिर्फ और सिर्फ कौन से एटम्स होते हैं, कार्बन के एटम्स होते हैं। ठीक है, होमोसाइक्लिक मतलब सारे के सारे एक ही जैसे कार्बन के एटम्स होंगे। ठीक है, और इधर हेट्रोसाइक्लिक में क्या होगा, कार्बन के साथ हो सकता है एन आ जाए, ओ आ जाए, एस आ जाए या और भी कोई एटम्स आ जाए। ठीक है, तो वो हेट्रोसाइक्लिक हो जाते हैं, मतलब कार्बन के अलावा भी कोई और एटम आ जाए, है ना, तो वो हो जाते हैं हेट्रोसाइक्लिक। और सिर्फ और सिर्फ कार्बन अगर मौजूद है तो वो होंगे आपके होमोसाइक्लिक कंपाउंड्स। अब अगेन इनमें वापस दो पार्ट हैं, एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स और एरोमेटिक कंपाउंड्स।
एरोमेटिक वाला पार्ट हम पूरा अलग से देखेंगे, इनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, कौन से कंपाउंड एरोमेटिक होते हैं, वो सारा मैं अलग से बताऊंगा क्योंकि इसमें काफ़ी डिटेल होती है। अभी के लिए एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स की बात करें तो एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स अगेन ये रिंग्स होगी जिसमें एरोमेटिक कैरेक्टर ना हो, जैसे कि ये एक रिंग है, इसमें एरोमेटिक कैरेक्टर नहीं है। अब आप बात करेंगे कि एरोमेटिक कैरेक्टर है या नहीं, हमें कैसे पता चलेगा, ये मैं आपको बताऊंगा अलग से पूरा एरोमेटिक कंपाउंड्स में, ठीक है। तो अभी के लिए ये है जिनमें कोई ज़्यादा कॉन्जुगेशन ना हो और सेचुरेटेड, या फिर ये इस तरीके से भी हो सकती है, अनसेचुरेटेड भी हो सकती है एलिसाइक्लिक रिंग्स, ठीक है। इस तरीके से जो भी आपके रिंग्स आएगी वो होगी एलिसाइक्लिक कंपाउंड। एरोमेटिक का थोड़ा सा अगर मैं बताऊं तो लाइक जैसे बेंजीन, ये इस तरीके से इनमें फुल कॉन्जुगेशन होता है, सारे के सारे एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में होते हैं, प्लेनर रिंग होती है एस पी टू होने की वजह से, ठीक है। तो इस तरीके के कुछ होते हैं इनमें रूल्स। साथ ही साथ ये four n plus two pi के हकल्स रूल को फॉलो करते हैं, तो वो सारा हम बाद में देखेंगे, अभी के लिए आपके लिए ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा क्लासिफिकेशन जो मेनली हमारा एसाइक्लिक और साइक्लिक में बटा हुआ है। एसाइक्लिक आपके जो कंपाउंड्स है वो सेचुरेटेड अनसेचुरेटेड में डिवाइडेड है, जबकि जो रिंग वाले हैं वो होमोसाइक्लिक और हेट्रोसाइक्लिक में डिवाइडेड है। क्लियर? अभी के लिए बस इतना काफ़ी है आपके लिए, इनमें और भी डिटेल्स आएगी, अभी तो पूरी ऑर्गेनिक बाकी है, शुरुआत हुई है जस्ट, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट पे बढ़ते हैं हमारे organic compounds and functional groups, इनकी बात करेंगे हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और फंक्शनल ग्रुप की। चल चलिए देखते हैं इनको जल्दी से। देखिए इनका नाम आपने नाइन टेन में सुन रखा होगा, एल्केन्स, एल्कीन और एल्काइन, ठीक है। इनके नोमेनक्लेचर भी हम पढ़ेंगे, लेकिन उनके पहले थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं कि इनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, इनको और क्या बोलते हैं। तो चलिए जानते हैं। एल्केन्स, इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, मतलब कार्बन से हाइड्रोजन जो होंगे वो डबल से दो ज़्यादा होंगे, है ना। अगर एक का आपके कार्बन एटम है तो हाइड्रोजन कितना होगा, उसके डबल से टू टाइम्स, ठीक है, टू टाइम्स ज़्यादा। तो जैसे एक कार्बन है तो उसका डबल हो गया टू और उससे दो ज़्यादा, मतलब फोर, इस तरीके से चलेगा। जैसे यहाँ देखिए इसके डबल से दो ज़्यादा, है ना, तीन कार्बन है तो देखिए हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, तीन का डबल सिक्स, उससे दो ज़्यादा एट, देखिए एट है यहाँ, इस तरीके से चलेगा पूरा, है ना। तो ये होता है एल्केन का जनरल फॉर्मूला। और अगर इनकी डेफिनेशन वाइज थोड़ा बात करें तो these are open chain aliphatic saturated hydrocarbon which have no functional groups. इनमें कोई फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ नहीं रहता। फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं ये अभी नेक्स्ट स्लाइड में मैं बताने वाला हूँ आपको कि ये फंक्शनल ग्रुप क्या चीज़ है, ठीक। एक्चुअली फंक्शनल ग्रुप आपके कंपाउंड की जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ वगैरह होती है उनको अफेक्ट करते हैं, उनको एसिड बना देंगे, उनको बेस बना देंगे, इस तरीके से अफेक्ट करते हैं फंक्शनल ग्रुप्स, ठीक है। तो एल्केन्स जो होते हैं उनमें कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं लगा हुआ होता है। जैसे देखिए आप, इनमें कोई कहीं पे भी O H, N H two, C W H या ऐसे कोई भी अदर ग्रुप नहीं लगा हुआ है, जस्ट कार्बन्स है और हाइड्रोजन है, ठीक है। हाइड्रोकार्बन भी बोल सकते हो आप इनको, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या है, कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद है, ठीक। इनका और एक नाम है पैराफिन्स। क्या नाम है इनका? पैराफिन्स। कभी ऑप्शन में आ जाए अलग से तो ध्यान रखिएगा, जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए है ओनली, ओके। तो ओपन चेन होते हैं, एलिफेटिक सेचुरेटेड होते हैं। सेचुरेटेड का क्या मतलब है, सारे के सारे सिंगल बॉन्ड मौजूद होंगे, कोई भी डबल बॉन्ड इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है और कोई फंक्शनल ग्रुप इसमें नहीं होता है, ओके। तो चलिए, अब जैसे इनके अलग अलग नाम होते हैं, एक ही कार्बन है अगर एन इक्वल टू वन है, यहाँ पे देखिए सी एन, इसमें एन इक्वल टू वन है तो सी एच फोर हो गया, इसका नाम मीथेन। फिर जैसे टू होता है उसका नाम इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, चलता जाएगा इस तरीके से। पेंटेन के बाद हेक्सेन, हेप्टेन, ऑक्टेन, ठीक है ना, इस तरीके से चलता जाएगा, डेकेन वगैरह आएगा। और भी आगे भी जाते हैं, मैं पूरी लिस्ट आपको बताने वाला हूँ, ठीक। अभी जस्ट बेसिक इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि एल्केन्स क्या होता है हमारे, ये जनरल फॉर्मूला होता है उसका, ये ओपन चेन होता है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होते हैं, सारे सिंगल बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। तो अभी जस्ट बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इनकी पूरी डिटेल अभी बाकी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें एल्किन्स। एल्किन्स का जनरल फॉर्मूला होता है C N S two N, मतलब जितने कार्बन एटम्स हैं उसके जस्ट डबल क्या होंगे, हाइड्रोजन एटम्स होंगे, क्लियर। अब एल्किन्स की बात करें तो ये भी आपके ओपन चेन होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, अनसेचुरेटेड होते हैं। ये क्या होते हैं, अनसेचुरेटेड होते हैं, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं and having carbon carbon double bond, ठीक है। These are also called alkylenes और ओलेफिन्स। क्या बोलते हैं इनको, और एल्काइलिन्स और ओलेफिन्स भी बोला जाता है। जैसे आपके एल्केन्स का एक और क्या नाम था, पैराफिन्स नाम था, वैसे ही एल्केन्स का भी एक और नाम है ओलेफिन्स। कभी ऑप्शन में आ जाए तो बस उसके लिए ज़्यादा इसमें लोड लेने वाली कोई बात नहीं है। Next, the first three members are generally named by their common names. इसमें जो फर्स्ट थ्री मेंबर्स है, जैसे उसमें आए थे आपके मीथेन, इथेन, प्रोपेन, इस टाइप से, इसमें जो फर्स्ट थ्री मेंबर्स है जनरली इनके कॉमन नेम्स ज़्यादा यूज़ होते हैं। आई यू पी ए सी नेमिंग भी हम सीखने वाले हैं आगे जाके, लेकिन कॉमन नेम भी ध्यान होने चाहिए, क्योंकि आज भी कभी-कभी ऑप्शंस के अंदर इनके कॉमन नेम्स यूज़ कर लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये जो जैसे इथीन है आपका, तो इसका कॉमन नेम है आपका इथाइलिन। सिमिलरली ये जो प्रोपीन है इसका नाम है प्रोपाइलिन कॉमन नेम में, ठीक है। इसी तरीके से ये ब्यूटाइलिन और ये आइसोब्यूटाइलिन, ठीक। ये आइसोनियो क्या होता है ये भी हम देखने वाले हैं। तो एल्कीन से आप क्या समझे, एल्कीन्स में आपके क्या दिखेगा, डबल बॉन्ड दिखेगा, और इसमें जो कार्बन जितने होंगे उससे डबल क्या होंगे, इसमें हाइड्रोजन्स होंगे, क्लियर।
नेक्स्ट बात करते हैं एल्काइंस की। एल्काइंस का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. जैसे एल्केन में आपके प्लस टू था, यहाँ एल्काइंस में क्या है, माइनस टू है। ओके, और अगर बात करें, ये भी अनसेचुरेटेड होते हैं एल्कीन्स की ही तरह, लेकिन इसमें डबल बॉन्ड की बजाय क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। ठीक है, तो जैसे कि देख सकते हैं आप सारे एग्जाम्पल्स के अंदर सभी में क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है। ओके, इनके भी कुछ कॉमन नेम्स होते हैं, जैसे इस वाले को हम कहते हैं एसिटाइलिन, या एसिटिलीन भी कहते हैं कुछ लोग। ठीक है, सिमिलरली इसका नाम हो जाएगा, देखिए एसिटिलीन के आगे आपके क्या लगा दिया, मिथाइल लगा दिया है ना, तो ये हो गया मिथाइल एसिटिलीन। सिमिलरली ये हो जाएगा आपका इथाइल एसिटिलीन और फिर हो जाएगा मिथाइल आइसोप्रोपाइल एसिटिलीन। इतना नहीं आना है हमें, बस ये दो का ध्यान रखना है। ठीक है, फर्स्ट टू ध्यान रखना है ओनली, ये कॉमन नेम्स है इसलिए, बाकी इनके आई यू पी एस सी तो हम सीख ही जाएंगे, तो वो तो हम वैसे भी लिख लेंगे। ओके, तो एल्काइन से क्या सीखा, ट्रिपल बॉन्ड आएगा, कार्बन जितने होंगे उसके डबल से टू कम होंगे हाइड्रोजन्स। ठीक है, और अगर मैं आपको इनका सिंपली बताऊं, एल्केन, एल्केन में आपके देखिए सारे के सारे क्या होते हैं, हाइड्रोजन जुड़े हुए होते हैं, कोई डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड नहीं होता है, सारे सिंगल बॉन्ड होते हैं। अब देखिए एल्केन से एल्कीन कैसे बनता है, जब दो हाइड्रोजन निकल जाते हैं उसमें से, है ना, डेफिशिएंसी आ जाती है दो हाइड्रोजन की, वन डी यू हो जाता है उसमें, तो दो हाइड्रोजन निकाल दो तो देखो क्या बन गया, C N S two N बन गया। फिर ट्रिपल बॉन्ड बनाना है तो अगेन एक और बॉन्ड एक्स्ट्रा लाना है तो दो हाइड्रोजन और निकालने पड़ेंगे, तो फिर दो हाइड्रोजन और निकाल देते हैं हम यहाँ से। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसका जनरल फॉर्मूला ध्यान रख सकते हैं कि हमें पता है कि डी यू, यहाँ पर डी यू कितना होगा बताओ, एल्केन में डी यू कितना होगा, जीरो, क्योंकि कोई डेफिशिएंसी नहीं है, फुलफिल है सारे आपके हाइड्रोजन से इसके बॉन्ड। ठीक है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन की कमी हो जाती है तो इसका डी यू हो जाता है वन, वन डी यू का क्या मतलब होता है, टू हाइड्रोजन्स की कमी। तो देखिए यहाँ से दो कम हो गए, फिर यहाँ पर डी यू कितना हो जाएगा बताओ, टू हो जाएगा, क्योंकि और दो हाइड्रोजन की कमी हो गई। टोटल यहाँ के कंपेयर में देखें तो फोर हाइड्रोजन्स की कमी हो चुकी है। देखिए दोनों के बीच में फोर हाइड्रोजन्स का डिफरेंस है। ठीक है, तो इस तरीके से आप रिलेट भी कर सकते हैं इनके जनरल फॉर्मूले को। ओके, तो I think alkane, alkene, alkynes जो हाइड्रोकार्बन्स हैं आपके, वो आपको बेसिक उनका क्लियर हो चुका है। इनके आईयूपीएसी नेमिंग में और भी डिटेल देखेंगे हम। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, जब आपके एल्केन से एक ही हाइड्रोजन निकले, देखिए दो हाइड्रोजन निकल जाएंगे तो वो तो एल्कीन बन जाएगा, ठीक, लेकिन अगर एक ही हाइड्रोजन निकला तो वो क्या बनता है, उस केस में क्या लगता है, पीछे उसके सफिक्स वाई एल, आइल, है ना, क्या बोलते हैं इसको, आइल। जैसे एल्काइल ग्रुप, जैसे होता है ना हमारा मिथाइल ग्रुप, ये होता है मिथाइल ग्रुप, ठीक है, ये वाला होता है इथाइल ग्रुप, इस टाइप से। तो आइल लग जाता है पीछे, क्या लग जाता है पीछे, आइल। मिथाइल कैसे बना, सी एच फोर से जब एक हाइड्रोजन आपका निकल गया, ठीक है, तो वहाँ पर तीन ही हाइड्रोजन बचे और एक बॉन्ड खाली पड़ा है, ये वेकेंट साइट है हमारी, ठीक है। सिमिलरली जब इथेन था हमारा सी टू एच सिक्स, देखिए डबल से दो ज़्यादा है हाइड्रोजन, तो यानी ये इथेन है, इथीन नहीं है, ठीक है। तो इससे भी जब एक हाइड्रोजन निकल गया हमारा तो क्या बना ये इथाइल। ये था इथेन, ये हो गया इथाइल, ये था मीथेन, ये हो गया मिथाइल। तो इस तरीके से क्या लग जाता है पीछे, आइल लग जाता है जब इससे एक हाइड्रोजन निकल जाता है। तो जैसे इसके पास टू एन प्लस टू थे हाइड्रोजन, तो इसके पास क्या बचेंगे, टू एन प्लस वन ही बचेगा, ठीक। सिमिलरली एल्कीन से जब आपके एक हाइड्रोजन निकल जाता है, एल्कीन से जब एक हाइड्रोजन निकल जाता है तो उसके पीछे भी वाई एल लग जाएगा, ठीक है। से और सेम सेम चीज़ है एल्काइन के साथ भी, उसके पीछे भी क्या लग जाएगा, वाई एल, जब एक हाइड्रोजन निकलेगा, ठीक है। दो हाइड्रोजन निकलते तो क्या होता है, एल्केन से एल्कीन बनता, फिर और दो निकलते तो क्या बनता, एल्कीन से एल्काइन बनता। बहुत ही सीधी सी चीज़ है, ओके। तो जब भी ऐसा कोई ग्रुप का आपको दिखेगा आगे जिससे एक हाइड्रोजन की कमी है उसमें, तो उसके पीछे क्या लगा देना है, वाई एल उसके नाम में, ठीक है। इनकी पूरी लिस्ट हम देखने वाले हैं, अभी मैं बहुत ज़्यादा डिटेल देके आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, वो जो आइसो नियो आए थे उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं अब कि आइसो और नियो हम बनाते कैसे हैं, कैसे उनके नाम लिखे जाते हैं। तो सीधी सी बात है, देखो आइसो, हर आइसो ग्रुप के अंदर आपको ये वाला पार्ट नज़र आएगा इस तरीके से, जिसमें आपके C S C S three एक लाइन में होंगे और उसके ऊपर ब्रांच निकली हुई होगी एक और सी एस थ्री की, ठीक है, और इधर से दूसरे ग्रुप लगे हुए होंगे, मतलब ये इसकी मेन साइट है, ठीक है, इधर आपके दूसरे ग्रुप्स अटैच्ड होंगे, क्लियर। ये जहाँ मैं नहीं लिख रहा हूँ एच, वहाँ पर नॉन है, कई बार इस तरीके से भी लिखे हुए आते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि ये खाली है, यहाँ पर जो बचे हुए हैं वो सारे क्या है, हाइड्रोजन है, इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके की भी आदत डालें, ओनली सी लिखने की भी, ठीक है। चलिए, जब तक पूरा बॉन्ड ऐसे खाली छोड़ के ना बता दें, है ना, तब तक वहाँ क्या लगा हुआ होता है, हाइड्रोजन लगा हुआ होता है। जैसे अभी मैंने लगाया था यहाँ पे इस तरीके से, अगर मैं ये इस तरीके से लगा देता हूँ, ठीक, तो इसका मतलब ये नहीं है ये खाली है, जब तक मैं खाली ना दिखाऊँ इसे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से अगर लिखा जाए तो इसमें कितने कितने हाइड्रोजन आएंगे बताओ। यहाँ तीन बॉन्ड इसके बचे हुए हैं तो तीन हाइड्रोजन है, यहाँ भी तीन हाइड्रोजन है, यहाँ भी तीन हाइड्रोजन है, और यहाँ देखिए एक बॉन्ड तो खाली शो किया हुआ है, एक बॉन्ड बॉन्ड बना के दिया हुआ है, तो दो ही खाली है तो दो हाइड्रोजन आएंगे, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। तो इस तरीके से भी लिखना आना चाहिए। चलिए बात करते हैं आइसो की।
आइसो में आपके ये ग्रुप आएगा, लेकिन हम इस तरीके से नहीं देखने वाले इसको, हम देखेंगे देखिए इस तरीके से। जैसे किसी का भी हमें आइसो ग्रुप बनाना हो तो हमें क्या करना होता है, उसमें जितने भी कार्बन हैं उसमें से एन माइनस वन कार्बन्स को हम क्या कर देते हैं, स्ट्रेट जमा देते हैं, ठीक है। एन माइनस वन कार्बन को हम स्ट्रेट लगा देंगे और जो रिमेनिंग कार्बन है, रिमेनिंग कार्बन है वो कहाँ जाएंगे, रिमेनिंग कार्बन आपके जाते हैं सेकंड लास्ट कार्बन पर। कहाँ जाते हैं, remaining carbon second last carbon पर जाता है, ठीक है। देखते हैं ये कैसे बनता है। देखिए जैसे हमें बनाना है प्रोपेन से आइसोप्रोपाइल। देखिए ये प्रोपेन हो जाएगा हमारा तीन कार्बन का, ठीक है, इस पे बचे हुए हाइड्रोजन है। फिर एक हाइड्रोजन हम इससे जैसे ही निकालेंगे तो एक बॉन्ड वेकेंट छूटेगा इससे, ठीक है। ये था हमारा प्रोपेन, ठीक है, जिसमें सारे के सारे हाइड्रोजन मौजूद थे इस तरीके से, ठीक। एक हाइड्रोजन निकल गया, अब ये क्या बन गया, प्रोपाइल, पीछे क्या लग जाएगा इसके, वाई एल। चलिए अब इससे बनाना है आइसो, तो प्रोपाइल से आइसोप्रोपाइल बनाना है। तो देखिए क्या करेंगे हम, तीन कार्बन है उसमें से एन माइनस वन कार्बन को हम क्या लगा देंगे, स्ट्रेट लगा देंगे। तो ये लग गए N minus one carbon straight, ठीक। ये बॉन्ड इसका वेकेंट था वो लगा दिया हमने वेकेंट, ठीक है। अब देखिए बचा हुआ कार्बन किस पे जाएगा, जो एक कार्बन बचा हुआ है वो किस पे जाएगा, सेकंड लास्ट पे। ये वाला फर्स्ट होता है, ठीक है, और ये हमारा टू होता है। सिमिलरली और आगे तो थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे जाएगा। जिधर से बॉन्ड खाली है उसको हम वन नंबर देते हैं। तो बताओ लास्ट वाला ये हुआ इसमें, तो सेकंड लास्ट कौन हुआ, ये वाला, इस पे जाएगा पीछे। समझ में आई ये बात। एन माइनस वन कार्बन को स्ट्रेट लगा दो, फिर बचा हुआ कार्बन को कहाँ लगा दो, सेकंड लास्ट कार्बन पे लगा दो, ठीक है। चलिए और बताता हूँ मैं आपको, ये नोट कर लें आप, स्क्रीनशॉट ले लें इसका। ये हमारी मेन थीम है, इसके अंदर N minus one carbon straight होने चाहिए और remaining carbon second last carbon पे आने चाहिए, तो उसका आइसो बन जाएगा, ठीक है। एक और हम बनाते हैं इसमें, देखिए अब हम बनाते हैं ब्यूटाइल से आइसोब्यूटाइल। सबसे पहले तो ब्यूटाइल कैसे होगा, देखिए ब्यूटेन ये होता है हमारा, चार कार्बन का होता है ब्यूटेन, ओके। तो इससे जब एक हाइड्रोजन निकाल देंगे तो एक बॉन्ड वेकेंट हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा हमारा ब्यूटाइल, ठीक है। ये क्या बन जाएगा ब्यूटाइल, एक हाइड्रोजन जैसे ही निकलेगा उससे। अब इससे बनाना है हमें आइसोब्यूटाइल। तो आइसोब्यूटाइल के लिए क्या करेंगे, देखिए चार कार्बन है, एन माइनस वन कार्बन को हम क्या लगा देंगे, स्ट्रेट लाइन में लगा देंगे, ठीक है। अब जो ये वाला कार्बन बचा ये कहाँ जाएगा, सेकंड लास्ट वाले कार्बन पे। सेकंड लास्ट कौन होगा, देखिए ये तो फर्स्ट होता है हमारा, ये टू ये थ्री, तो ये लास्ट हो गया, तो ये वाला क्या हो गया सेकंड लास्ट, और इस पर वो वाला कार्बन आके लगेगा। तो ये क्या बन गया हमारा आइसो ब्यूटाइल, इस तरीके से। तो आइसो कैसे बनाते हैं, जितने भी कार्बन मौजूद है उसमें एन माइनस वन कार्बन को स्ट्रेट लगा करके बचे हुए को कहाँ लगा देते हैं हम, सेकंड लास्ट पे। देखिए वही वाला है, सेम है ये, रिमेनिंग आप एच लगा दें इस पर तो ये वही बन जाएगा आइसोब्यूटाइल हमारा। समझ में ये बात है ना। चलिए अब बनाते हैं हम आइसोपेंटाइल कैसे बनाते हैं देखते हैं, ये नोट कर लें। ओके, आइसोपेंटाइल बनाते हैं तो सबसे पहले हमें पेंटाइल की ज़रूरत पड़ेगी। पेंटाइल में कितने कार्बन आएंगे, पाँच कार्बन आएंगे, और ये बॉन्ड वैकेंट रहेगा क्योंकि एक हाइड्रोजन जब निकलता है तभी वाई एल लगता है पीछे। ओके, तो अब क्या करना है, इसका आइसो बनाना है हमें पेंटाइल से। तो पाँच कार्बन की जगह हम बचे हुए चार कार्बन को लगा देंगे straight, N minus one carbon को स्ट्रेट, जो ये बचा इसको कहाँ लगाएंगे, सेकंड लास्ट वाले पे। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा हमारा आइसोपेंटाइल। देखिए ऐसा ही है ये, ठीक है, जैसे हाइड्रोजन से आप अटैच करेंगे ऐसा बन जाएगा। ओके, नेक्स्ट आइसोपेंटेन की बात करें तो भी वही है, है ना, इसमें एक बॉन्ड वैकेंट नहीं रहेगा बस, क्योंकि यहाँ एन है, यहाँ पर आइल था इसलिए हमने एक बॉन्ड वैकेंट रखा, यहाँ पर एन है तो सारे फुल फिल्ड रखने पड़ेंगे। जैसे पेंटेन क्या होता है, पेंटेन जस्ट ये होता है, ये पेंटेन है, ये पेंटाइल है आपका, ठीक है, ये क्या है पेंटाइल, ओके, और ये है पेंटेन। क्लियर। चलिए तो ये पेंटेन हो गया, इसका आइसोपेंटेन बनाना है तो क्या करेंगे, वही एन माइनस वन कार्बन को स्ट्रेट लगा देंगे और बचे हुए कार्बन को सेकंड लास्ट पे लगा देंगे, तो ये क्या बन जाएगा हमारा आइसोपेंटेन। ठीक है, ये पेंटेन से बना इसलिए, ये पेंटाइल से बना तो ये क्या हो जाएगा आइसोपेंटाइल। समझ में ये बात। एक एक्सेप्शन आता है इसमें आइसो ऑक्टेन का। आप देख रहे हैं इसमें कि पांच ही स्ट्रेट लगे हुए हैं, है ना, जबकि होने कितने चाहिए थे, सेवन स्ट्रेट में आने चाहिए थे। एक्चुअली इसके लिए बात ये होती है आइसो ऑक्टेन के लिए, ये इंडस्ट्रियल यूज़ में काफ़ी आता है और उन्होंने इसको इसी शेप में इसका नाम आइसो ऑक्टेन लिख दिया है, तो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने की वजह से इसमें कुछ छेड़खानी नहीं की गई और इसी को अपना लिया गया, इसी स्ट्रक्चर को। ठीक है, केवल एक ये एक्सेप्शन है, बाकी कोई एक्सेप्शन नहीं है। ओके, तो इस तरीके से आपके आइसो ग्रुप्स फॉर्म होते हैं। अब बात करते हैं नियो ग्रुप्स की। ठीक है, नियो एल्काइल ग्रुप्स की। तो नियो में आपको इस तरीके से शो होगा। वहाँ पर देखिए आइसो में आपको एक ही ब्रांच नज़र आ रही थी, इसमें दो दो सब्स्टिट्यूएंट नज़र आएंगे। देखिए पीछे आप एक ही सब्स्टिट्यूएंट था, यहाँ पर कितने सब्स्टिट्यूएंट नज़र आ रहे हैं, दो दो सब्स्टिट्यूएंट नज़र आ रहे हैं। यानी अब हमें क्या करना पड़ेगा, एन माइनस टू कार्बन्स को स्ट्रेट जमाना पड़ेगा। ठीक है, N minus two carbons straight होंगे और रिमेनिंग कार्बन कहाँ जाएंगे, वही सेकंड लास्ट कार्बन पर। कहाँ जाएंगे रिमेनिंग कार्बन, आपके सेकंड लास्ट कार्बन पर चले जाएंगे। क्लियर। अब देखिए जैसे हमें बनाना है नियो पेंटाइल, क्या बनाना है? नियो पेंटाइल। तो इसके लिए पहले पेंटाइल ग्रुप चाहिएगा। पेंटाइल पाँच कार्बन का होता है, ओके, और एक हाइड्रोजन निकल जाएगा तो बॉन्ड वैकेंट रह जाएगा और पीछे वाई एल लग जाएगा इसके, ठीक। चलिए नियो, ये तो आपका नॉर्मल पेंटाइल है, ठीक, ये पेंटाइल हो गया। अब इसका नियो बनाना है तो हम क्या करेंगे, एन माइनस टू कार्बन, पाँच में से तीन कार्बन को स्ट्रेट लगाएंगे, लगा दिया। बचे हुए कार्बन, जो दो कार्बन बचे हुए हैं हमारे, उनको कहाँ लगाएंगे, सेकंड लास्ट कार्बन पर। तो ये है हमारा सेकंड लास्ट कार्बन, ठीक है। नंबरिंग किधर से करनी है, हमेशा वेकेंट साइड से करनी है, वन टू थ्री। तो ये तो हो गया लास्ट और ये हुआ सेकंड लास्ट, इस पे बचे हुए दोनों कार्बन्स लगा दो, क्लियर। ऐसे ही बनाएंगे हम नियो हेक्साइल सिमिलर वे में। तो इसकी मेन थीम क्या हो गई, एन माइनस टू कार्बन हम कैसे लगाते हैं स्ट्रेट, और रिमेनिंग कार्बन कहाँ लगाते हैं सेकंड लास्ट पे, ठीक है। ये नोट करें आप। हम फिर बनाते हैं नियो हेक्साइल, क्लियर। चलिए देखिए नियो हेक्साइल बनाने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, पहले हेक्साइल, और हेक्साइल में छः कार्बन होते हैं आपके, ठीक है। एक हाइड्रोजन जैसे ही निकलेगा यहाँ बॉन्ड वैकेंट रह जाएगा इसका, ओके। चलिए अब हमें बनाना है नियो, तो एन माइनस टू कार्बन को क्या कर दें हम, स्ट्रेट लगा दें, ठीक है। एन माइनस टू, सिक्स में से फोर कार्बन को हमने स्ट्रेट लगा दिया, तो बचे हुए दो कार्बन कहाँ जाएंगे सेकंड लास्ट वाले पे, इस तरीके से, ठीक है। तो ये बन जाता है हमारा नियो, क्लियर। ये था हेक्साइल, ये हो गया हमारा नियो हेक्साइल। सिमिलरली नियो पेंटेन बनाना है तो हमें बॉन्ड वैकेंट रखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे एन है। बॉन्ड वैकेंट कब रखा जाता है, जब पीछे वाई एल लगा हुआ होता है। ये बात समझ में आई सभी को, ठीक है। तो ये थे हमारे आइसो, नियो और एल्केन, एल्कीन, एल्काइंस और क्लासिफिकेशन, ठीक। एक फंक्शनल ग्रुप का बच रहा है ओनली। देखिए फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं, ये ऐसे कैरेक्टरिस्टिक आपके ग्रुप्स होते हैं जो आपके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़ डिसाइड कर देते हैं किसी भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल की। जैसे देखें आप इस एग्जांपल में सी डब्ल्यू एच जब लगा हुआ है तो ये एसिडिक हो गया। जैसे ही मैं इस ग्रुप को हटा करके इसके पीछे अगर एन एच टू लगा देता हूँ, है ना, इसके पीछे यहाँ पर इसकी जगह पे एन एच टू लगा दूंगा तो ये हो जाएगा बेस। ये क्या था हमारा एसिड। यानी ये जो ग्रुप्स होते हैं, ऐसे पर्टिकुलर ग्रुप्स होते हैं जो आपके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। ऐसे ग्रुप्स को क्या कहते हैं हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। तो ये तो हो गया फंक्शनल ग्रुप। बचे हुए को क्या बोलते हैं, रेसिड्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं बचे हुए को, रेसिड्यू बोलते हैं, ठीक है। तो आपके फंक्शनल ग्रुप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके I U P S C naming भी हम अलग से देखेंगे पूरा, ठीक। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं, जिसमें हमने सीखा क्लासिफिकेशन, ठीक है, क्लासिफिकेशन सीखा हमने। उसके अलावा हाइड्रोकार्बन्स का बेसिक इंट्रोडक्शन जाना, ओके, और उनसे फिर आइसोनियो कैसे बनाए जाते हैं वो भी हमने सीखा। ठीक है, I hope समझ में आया होगा। Thank you.